ना थके कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी है। ना थके कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी है। हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, इसीलिए अभी भी सफ़र जारी है, इसीलिए अभी भी सफ़र जारी है। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube platform RAJASTHAN CLASSES पर। देखिए दोस्तों, आप सभी भाई बहनें राजस्थान पुलिस में, जो भी भाई बहनें राजस्थान पुलिस में कांस्टेबल की मेहनत से परीक्षा देने वाले उन सभी भावी कांस्टेबलों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयाँ कि आपका पेपर एक बेहतरीन हो, अच्छे से अच्छा हो और दोस्तों आपका रिजल्ट परिणाम बेहतरीन आए, जो आपने मेहनत की उसके अकॉर्डिंग आए। अच्छा दोस्तों, बात करेंगे इस वीडियो में आपके लिए जो जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको एग्जाम में किस बात का है जो ध्यान रखना है, वहाँ पे क्या क्या चीज़ें लेके जानी है, क्या क्या अलाउ है, क्या अलाउ नहीं है। और दोस्तों एक मोटिवेशन तौर से भी इस वीडियो को आप ले सकते हैं, क्योंकि इसमें मैं आपको ऐसी चीज़ें भी बताऊंगा जो कि आपको किसी भी प्रकार की घबराहट या डर भी लग रहा है तो भी आपको किसी भी प्रकार का डर नहीं रखना है। वैसे दोस्तों आप सभी मोटिवेट हैं पहले से ही, लेकिन ज़रा आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे राजस्थान पुलिस के, आप बहुत सारे चैनल्स देखते होंगे, लेकिन इस वीडियो को भी एक बार जरूर सुन लीजिएगा, हो सकता है कि आपके लिए फायदेमंद हो, है ना। चलिए दोस्तों देखिएगा, यदि आप में से कोई भी भाई बहन है, देखिए उन उन्होंने अभी तक नहीं पढ़ा है, आप में से किसी ने नहीं पढ़े हैं, ये एडमिट कार्ड पे जो दे रखा है पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शंस, जो महत्वपूर्ण निर्देश है वो आपने नहीं पढ़े तो देख लीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें क्लियर सा दे रखा है कि दो घंटे पहले आपको परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होना है। इन सभी से पहले मैं बताने से पहले आपको बता दूं मेरे दोस्त कि देखिए प्रवेश पत्र पाँच तारीख आज ही आपको डाउनलोड कर लेना चाहिए, प्रिंट निकलवा लेना चाहिए, क्योंकि आ, का माना तो ये जा रहा है कि आज शाम के बाद कल नेट नहीं चलेगा, ठीक है। तो कल परसों छः सात आठ को नेट बंद रहने की संभावना है पूरी की पूरी। तो आज का आज जैसे तैसे जहां कहीं भी हो एडमिट कार्ड निकलवा लेना। अच्छा, अब बात करें दो घंटे पहले आपको वहाँ पे जाना जरूरी है, आधा घंटा पहले आपको वहाँ पे देंगे एंट्री, ठीक है। वहाँ पे आपको कोई दुर्व्यवहार या दुराचरण वगैरह नहीं करना है। वहाँ पे ऐसे यदि माने गए तो कानूनी कार्रवाई होगी। आपको तो सिंपल लेना है, आपको कांस्टेबल बनना है साहब, है ना। तो देखिए जरा, देखिए परीक्षा अवधि में कोई भी शौचालय जाने की जो है अनुमति नहीं होगी। और दोस्तों यहाँ पे पुरुष या महिला अभ्यर्थी आदि आस्तीन की टी शर्ट, देखिए आदि आस्तीन की टी शर्ट होनी चाहिए, या फिर शर्ट सूट साड़ी, या फिर आदि आस्तीन का कुर्ता ब्लाउज जो है यहाँ पे ये पैंट, हवाई चप्पल, स्लीपर व बालों में साधारण रबड़ बैंड लगाकर ही आएंगे। और फुटवियर पर दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देर का है, देखिए फुटवियर पर कक्ष से, फुटवियर जो है कक्ष से बाहर ही खुलवाए जाएंगे। तो इस प्रकार से आप याद रखेंगे, ध्यान रखें, कोई है जो ज़्यादा ये जो है ना ये सिंपल ड्रेसेज आपको पहन के जाना है, बस इतनी सी बात है। और दोस्तों ज़रा ध्यान देंगे कि एडमिट कार्ड पुलिस विभाग की प्रति में दिए गए स्थान पर अपना नवीनतम, देखिए आपको एक फ़ोटो लेके जाना है, रंगीन फोटो चिपका कर लेके जाना है, ठीक है। चिपका लेना पहले से फोटो तो, लेकिन साइन वाइन जो है ना हस्ताक्षर ये वहीं पे करना है दोस्तों। हस्ताक्षर और बाएं हाथ के, देखिए जरा बाएं हाथ के अंगूठे का निशान जो है ना ये परीक्षा केंद्र पर अभी जागर के समक्ष ही देना पड़ेगा, मतलब कि एग्जामिनर के सामने ही आपका अंगूठा। और ये कहाँ पे होगा ये भी बता देता हूँ आपको, ये जरा आप देख पा रहे हैं ना, ये देखिए ये आपका एडमिट कार्ड में ऑप्शन होगा, यहाँ पे आपको अंगूठा और आपको साइन करवाएंगे। और यहाँ पे देखिए अभ्यर्थी के बाएं हाथ के अंगूठा यहाँ पे करवाएंगे और यहाँ पे आपका साइन करवाएंगे। तो ठीक है, इसको है जो आप जैसे भी कोई वहाँ पे अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, आपको किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो आप है जो वहाँ पे एग्जामिनर से पूछ सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा मेरे दोस्तों देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे ये पूरे निर्देश आप एक बार पढ़ लेना, मैं यहाँ पे है जो पूरे निर्देश तो नहीं पढ़ पढ़ा पाऊंगा आपको, लेकिन आप ज़रूर एक बार पढ़ लेना, ठीक है। और आईडी एक देखिए दोस्तों पुलिस जरा इसमें तो यहाँ पे कहाँ लिखा है, देखिए आप एक आईडी लेके जाना साथ में, जो आईडी होती है, ठीक है, पहचान आईडी, और जिस पे डेट ऑफ बर्थ हो, पहचान पत्र है जैसे आइडेंटिटी प्रूफ है, ठीक है, उसको है जो आपको साथ में लेके जाना है। चले तो दोस्तों देखिएगा जरा यहाँ पे और भी जो है ना यहाँ पे देखिए नेगेटिव मार्किंग है, ये तो आप सभी को पता ही है। जैसा कि यहाँ पे दोस्तों देखिए कोविड से रिलेटेड जो है ना ये सूचना कि कोविड संबंधी स्व घोषणा आपको पृष्ठ संख्या तृतीय पर दोस्तों ये आपको एक जैसे आपने निकाला है ये एडमिट कार्ड, तो इसमें आपको क्या करना है, सभी अभ्यर्थी इस पत्र की पूर्ति मैं हस्ताक्षर कर परीक्षा केंद्र पर अपने साथ लेकर आऊं, सभी अभ्यर्थी, ठीक है, यदि है तो भी और नहीं भी है, ठीक है, तो आपको लेके जाना है, ये तीसरा पेज भी साथ में लेके जाना है। और ये जो तीसरा पेज आपने दोस्तों अभी तक यदि आपने नहीं निकाला तीसरा पेज तो निकाल लीजिएगा, ठीक है। कोई कोई देख रहे हैं कि ये जो हमें तो कहाँ जरूरत होगी, लेकिन जरूर लेके जाइएगा, आपके लिए ही लाभदायक होगा। देखिए यहाँ पे मेरी जानकारी, देखिए आपको घोषणा करती कि मेरी जानकारी के अनुसार मुझे कोई इस महामारी के लक्षण नहीं है, ठीक है, और मैं विगत तीन सप्ताह में पॉजिटिव नहीं पाया गया हूँ या पाई गई हूँ, ठीक है, और मुझ पर वर्तमान में क्वारंटाइन वगैरह आइसोलेशन की सलाह है जो लागू नहीं है। इस प्रकार की घोषणा जो है आपको इस पेपर पर करनी है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। तो देखिए ये पेपर आपको बिल्कुल ज़रूर से ज़रूर साथ में लेके जाना है और घोषणा करनी है दोस्तों, तो इसका ज़रूर मूल रूप से ध्यान रखें। ऐसे कई भाई बहन हैं जो कि कह रहे हैं कि मुझे तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन ज़रूरत है साहब, है ना। परीक्षार्थी का नाम है, परीक्षा केंद्र का नाम है, परीक्षार्थी के हस्ताक्षर वगैरह सब कुछ है जो यहाँ पे लेंगे आपसे, ठीक है। तो दोस्तों ये तो था आपका एडमिट कार्ड से रिलेटेड जो भी सूचना, ठीक है, वहाँ पे मास्क वगैरह लेके जाना, ठीक है, और बाकी कोविड नाइन्टीन से जो जो भी आपको ध्यान में रखनी चीज़ें वो आपको ध्यान में रखनी है। अब देखिए दोस्तों, मैं आपसे बात करूं, देखिए कोई ऐसे भी भाई बहन बहुत सारे जिनको थोड़ा सा, थोड़ी सी घबराहट हो रही है या डर सा महसूस होता है। हाँ साहब, देखिए ये तो स्वाभाविक है कि आप परीक्षा देने जा रहे हैं और आपने अच्छी मेहनत की है तो देखिए कोई डर नहीं लगने वाला। अगर आपने मेहनत नहीं की है तो साहब डर लगेगा, श्योर है। देखिए मेरी बात से यदि आप वाकिफ होंगे कि देखिए निरंतर कार्य करने से अनुभव होता है, ठीक है, और अनुभव से ही आत्मविश्वास बढ़ता है और आत्मविश्वास से डर का, आत्मविश्वास से क्या होता है, डर का नाश होता है। और उसी प्रकार दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसीलिए अपने लक्ष्य के अनुसार मेहनत करनी चाहिए और जैसा कि आपने की भी, ठीक है, तो इसलिए कह रहा हूं सफल और असफल की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर असफल भी हो गए ना तो हमें अनुभव प्राप्त होगा, ज्ञान प्राप्त होगा। तो दोस्तों उम्मीद ऐसी है, उम्मीद ऐसी रखनी है कि आप सफल होंगे और डर नहीं रखेंगे तो हंड्रेड परसेंट सफल भी होंगे अगर आपने मेहनत बड़ी और कड़ाके वाली की है तो। यदि आप में, आपके अंदर इस बात का डर है तो आप इसे दूर भी कर सकते हैं। अगर आपने सच्ची लगन और मेहनत की है तो डर दोस्तों जीरो परसेंट भी नहीं होगा। अगर मेहनत जीरो परसेंट है तो डर सौ परसेंट होगा। समझ पा रहे मेरी बात को? अगर आपने सच्ची लगन और मेहनत की है ना तो डर जीरो परसेंट भी नहीं होगा। अगर मेहनत भी जीरो परसेंट है तो डर सौ परसेंट होगा। मैं दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप मेरी बात को समझ रहे होंगे कि बहुत से दोस्तों में बचपन मतलब कि जब स्टूडेंट लाइफ होती है उस समय से वो वाला डर है, एक कदर डर बैठा हुआ है, कैसे होगा क्या पता वो ये, ठीक है। तो संतुलित डर तो लाभदायक होता है मेरे दोस्तों, कोई उसमें मतलब दोहराए वाली बात नहीं है। लेकिन अगर डर अधिक हावी होता है, अगर ज़्यादा ही घबराना होता है तो वो एक अज्ञानता का परिचायक होता है। तो आपको बिल्कुल किसी भी प्रकार की घबराहट नहीं रखनी है, ठीक है। और देखिए असफलता का डर तो बस उनमें होता है जिनमें नाम कमाने की हिम्मत नहीं होती, क्योंकि हम में नाम कमाने कमाने की हिम्मत है। जिगर वालों का डर से कोई वास्ता नहीं होता। हम वहां कदम रखते हैं जहां कोई रास्ता नहीं होता, क्योंकि रास्ते स्वयं हम खुद बनाते हैं। मेरे दोस्तों वैसे आपको आवश्यकता नहीं है कि मोटिवेट करें, क्योंकि आप स्वयं पहले से मोटिवेट है, कूट कूट के आपके मोटिवेशन भरा हुआ है। लेकिन जरूर है जो चीज़ का काफ़ी भाई बहन है जो इससे थोड़ा सा घबराहट में, लेकिन जरा ध्यान रखेंगे, जरा भी चूक हुई एग्जाम में, ठीक है, जरा भी आप कोई एक भी क्वेश्चन आपने डर के मारे कर लिया, फिर आप कहेंगे सर एक नंबर से पीछे रह गए, सर दो नंबर से पीछे रह गए, ये फिर वापस आने वाली है दो साल या तीन साल बाद। ऐसा मौका मौका है, हाथ से गंवाइएगा मत, किसी भी प्रकार की घबराहट नहीं रखनी है, बड़े अच्छे से और निडर होके पेपर देना है और संतुलित दिमाग से पेपर देना है। डर महज दिमाग के अंदर है, उससे बाहर जो निकला वो सिकंदर है।
डर महज दिमाग के अंदर है, उससे बाहर निकला वो सिकंदर है मेरे दोस्त। बिल्कुल, तो आपको एकाग्र माइंड के साथ, एकाग्रता के साथ आपको पेपर देना है, बड़े अच्छे से पेपर देना है। और दोस्तों उम्मीद करता हूं आपने मेरी बात को अच्छे से सुना और आप ग्रहण भी करेंगे। देखिए पेपर देंगे बिल्कुल एकाग्र होके, और एग्जाम से एक दिन पहले बड़े आराम से नींद लीजिएगा, बड़ी अच्छी नींद लीजिएगा। हाँ, आप कहेंगे सर, कमेंट करेंगे आप, सर नींद किसको आती है एग्जाम की रात? हाँ देखिए नहीं आती है, लेकिन लेना बहुत ज़रूरी, क्योंकि उस देखिए एग्जाम सेंटर में आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे, आप पेपर करेंगे, उस समय किसी भी प्रकार की देखिए सिचुएशन अलग अलग होती है। मान लीजिए सर दर्द हो गया, आपने नींद ली उस दिन, नींद नहीं ली, तो नींद नहीं लेने का कारण ये भी हो सकता है, देखिए उसका परिणाम क्या क्या हो सकता है वो आप जानते हैं कि शरीर पर ज़्यादा इफेक्ट होगा, देखिए सिर दर्द भी हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आपकी मानसिकता जो है एकदम एकाग्र नहीं रहेगी, तो आप नींद लीजिएगा अच्छी सी, और इतनी इतनी जो भी मेहनत की है ना, बिल्कुल ये मेहनत आपकी व्यर्थ नहीं जाएगी दोस्तों, ये आपको मैं विश्वास दिलाता हूं। और आप सभी को, जो भी भाई बहन वीडियो देख रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। आप अच्छे से पेपर दीजिएगा, आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत शुभकामनाएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, बेल प्रेस दबा दीजिएगा। आप पहली बार है चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और भी किसी भी प्रकार की आपको कुछ लगे कि सर मुझे जिस प्रकार जो भी आपको समस्या या फिर किसी इंक्वायरी के बारे में आपको उसके बारे में पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल हमारे इस वीडियो में कमेंट बॉक्स जो है खाली है, वहाँ पे कमेंट करिएगा, मैं आपको तो बिल्कुल जवाब देने की कोशिश करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।